दोस्तों, हर वो इंसान जो आयुर्वेदिक दवाइयों की थोड़ी बहुत जानकारी रखता है उसने कभी ना कभी मेदोहर गुग्गुल का नाम ज़रूर सुना होगा। आयुर्वेद की यह मेडिसिन काम आती है मेन बॉडी का वजन कम करने के लिए। आज की इस वीडियो में हम आपको मेदोहर गुग्गुल के बारे में सारी जानकारी विस्तार से दे रहे हैं। तो अपने वीडियो के मेन कंटेंट को शुरू करते हैं और सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि यह मेदोहर गुग्गुल आखिर होती क्या है। बेसिकली यह एक गुग्गुल कैटेगरी की मेडिसिन है जिसको बनाने के लिए मुख्य तौर पर त्रिफला के घटक द्रव्य आंवला, हरड़, बहेड़ा, त्रिकटु के घटक द्रव्य पिपली, शुंठी, मरीच, उसके अलावा वायविडंग, चित्रक और नागरमोथा, ये नौ द्रव्य लिए जाते हैं बराबर बराबर अमाउंट में। इनको आ, कूट करके बारीक पाउडर इनका बना लिया जाता है और सभी द्रव्यों के वजन के बराबर गुग्गुल ले करके और उस गुग्गुल के साथ घोट कर थोड़ा सा घी के अथवा एरंड के तेल के छींटे दे करके एक समान इसकी लुगदी तैयार कर ली जाती है और इसकी तीन सौ पचहत्तर एम जी अथवा आधा आधा ग्राम की टैबलेट्स तैयार कर ली जाती हैं। तब इस मेडिसिन का नाम होता है मेदोहर गुग्गुल। तो यह तो रही इसके निर्माण की बात। अब यदि बात करें कि यह मेडिसिन हमें किन किन रोगों में फ़ायदा देती है, तो जैसा कि इसका नाम हमें इंडिकेट करता है मेद हर गुग्गुल। मेद धातु होती है शरीर में जो रस, रक्त, मांस, मेद, तो फोर्थ नंबर की धातु होती है जो मांस के परिपाक के द्वारा तैयार होती है और यह मेद धातु ही मेन एक रीज़न होती है शरीर का वजन बढ़ाने के लिए और शरीर में ओबेसिटी पैदा करने के लिए। वस्तुतः देखा जाता है कि जो भी लोग बहुत ज़्यादा स्थूलकाय होते हैं तो मांस तो उनमें बढ़ा हुआ होता ही होता है, लेकिन मांस के नीचे उनकी मेद धातु बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई होती है। तो यह मेदोहर गुग्गुल इस बढ़ी हुई मेद धातु को लेखन कर्म के द्वारा शरीर से ख़त्म करती है, जिसके कारण रोगी को अपना वजन कम करने में काफ़ी अच्छी मदद मिलती है। उसके अलावा यह जो फॉर्मूलेशन तैयार होता है यह आपको पाचन संबंधी विकारों में भी थोड़ा लाभ करता है और ऐसे लोग जिनको गैस ठीक से पास नहीं होती है अथवा उनको लगातार कब्ज बनी रहती है, तो ऐसे लोगों के लिए भी यह एक माइल्ड लैक्सेटिव के तौर पर कार्य करता है और उनको इसका नियमित सेवन करने से मेदोहर गुग्गुल का धीरे-धीरे शौच खुलकर आने लगता है। ज़रूरी होती है कि इस मेडिसिन के सेवन काल में अपने लाइफस्टाइल को भी मेंटेन किया जाए।
ये तो रहते हैं इसके दो मुख्य लाभ। इसके अलावा यह मेदोहर गुग्गुल आपको लीवर के रोगों में भी फ़ायदा करती है। लीवर थोड़ा फैटी हो गया है, लीवर अपना कार्य ठीक से नहीं कर रहा है, तब भी यह फ़ायदा करती है। और इन सब के अलावा यह थोड़ा हार्मोनल डिसबैलेंस को ठीक करने में भी हेल्प करती है, जिसके कारण ऐसी महिलाएं जिनको मासिक खुलकर नहीं आता है, कष्ट द्वारा आता है, अल्ट्रासाउंड वो कराती हैं लेकिन कोई भी एबनॉर्मलिटी उसमें फाइंड आउट नहीं होती है, तो ऐसी महिलाएं भी यदि इस मेदोहर गुग्गुल का सेवन करती हैं दूसरी प्रशस्त औषधियों के साथ में, तो काफ़ी अच्छा उनको लाभ प्राप्त होता है। तो यह तो रही इसके कुछ मुख्य फ़ायदों के बारे में जानकारी। अब हम बात करते हैं कि यह मेदोहर गुग्गुल सेवन करने का सही तरीका क्या होता है और कितनी मात्रा में इस मेदोहर गुग्गुल को हमें सेवन करना चाहिए। जैसा कि मैंने आपको बताया कि यह मेडिसिन 375 mg अथवा आधा ग्राम की टैबलेट्स बना करके तैयार की जाती है और एक नॉर्मल अडल्ट इंसान के लिए एक समय में इसकी दो, तीन अथवा अधिकतम चार गोली सेवन करना उचित रहता है और ऐसी वो दिन भर में दो खुराक ले सकते हैं। यदि आप पहली बार इस मेडिसिन का सेवन कर रहे हैं, आपका कोष्ठ मृदु है, अर्थात थोड़ी ही मेडिसिन खाने पर आपको वो बहुत ज़्यादा असर अपना दिखाती है, तो ऐसे लोग केवल एक अथवा दो गोलियों के साथ में शुरुआत करें। और यदि आपका जो कोष्ठ है वो क्रूर है, अर्थात बहुत ज़्यादा मेडिसिन खाने पर भी आपको कम लाभ मिलता है, तब आप इसकी तीन अथवा चार टैबलेट का सेवन कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले अपने आयुर्वेदिक चिकित्सक से आप एक बार परामर्श जरूर कीजिएगा। बात करें इसका सेवन अनुपान सहपान के बारे में, तो सामान्यतः इसको आप त्रिफला रस के साथ में अथवा एलोवेरा पल्प के साथ में अथवा सिंपल गुनगुने अथवा ताज़े पानी के साथ में सेवन कर सकते हैं। समान रूप से यह गुणकारी आपके लिए रहती है। और बात आती है कि कितने समय तक इसको हमें सेवन करना चाहिए, तो सामान्य तौर पर आप लगातार इस मेडिसिन को लंबे समय तक सेवन कर सकते हैं। काफ़ी सुरक्षित यह मेडिसिन रहती है। जो भी इसमें इंग्रेडिएंट मिलाए गए हैं बहुत ही सुरक्षित हैं डेली कंज्यूम करने के लिए। और फिर भी यदि आप इसको लगातार सेवन कर रहे हैं तो प्रत्येक तीन महीने के बाद में लगभग दो सप्ताह का आप बीच में ब्रेक दे करके दोबारा इसको कंटिन्यू कर सकते हैं। ऐसा इसलिए कि लगातार इतने दिनों तक सेवन करने से मेडिसिन बॉडी में साथ में होने लगती है और उसका असर आना धीरे-धीरे कम अथवा बिल्कुल बंद हो जाता है। बीच में एक गैप देने से यह समस्या आपकी दूर हो जाती है। सबसे लास्ट में आपको मैं यह बताना चाहूँगा कि यह मेडिसिन वज़न घटाने के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन होती है, लेकिन यह कोई मैजिकल रेमेडी नहीं है कि जैसा आप देखेंगे बहुत सारी वीडियोस में दावे किए जाते हैं कि लगातार एक महीना खा लीजिए, एक महीने में 20 किलो वज़न कम, 30 किलो वज़न कम, ऐसा कुछ भी इसके साथ में आपको नहीं होगा। इतना ज़रूर है कि यदि आप इसको नियमित सेवन करते हैं और इसके साथ में थोड़ा सा अपनी फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ को आप इम्प्रूव करते हैं, थोड़ा वर्कआउट वगैरह पर आप ध्यान देते हैं, तो आप महीने में 2 किलो 3 किलो वज़न ज़रूर कम कर सकते हैं। एक सही सुपाच्य पौष्टिक डाइट आपको साथ में फॉलो करनी पड़ती है। तो फ्रेंड्स, यह कुछ बेसिक जानकारी इस मेदोहर गुग्गुल के बारे में। सबसे लास्ट में हम बात करते हैं इसकी प्राइसिंग और उपलब्धता के बारे में। तो आपके आसपास किसी भी प्रमुख मेडिकल स्टोर अथवा आयुर्वेदिक मेडिसिन्स की दुकान पर यह मेदोहर गुग्गुल आपको बनी बनाई मिल जाती है। बहुत सारी प्रमुख कंपनियां जैसे डाबर, बैद्यनाथ, धूत पापेश्वर, कोटक्कल इत्यादि इसका निर्माण करती हैं और इसकी एक टैबलेट की जो कीमत है लगभग एक रुपये से लेकर के डेढ़ पौने दो रुपये तक कॉस्ट जाती है। ऑनलाइन भी आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। ऑनलाइन परचेज़ करने का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो फ्रेंड्स, आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो पर आप एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। सबसे लास्ट में आपसे मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि हमारा यह चैनल Prakashit Ayurved Meerut, इसको आप सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में लगा घंटी का बटन दबा करके नोटिफिकेशन ऑल पर आप क्लिक कर लीजिए, जिससे कि हमारी आने वाली वीडियोस के जो नोटिफिकेशन हैं वो आपके पास में लगातार पहुंचते रह सकें। मैं बहुत जल्दी ही एक और नई वीडियो में किसी नई मेडिसिन की जानकारी के साथ में आपसे मुलाकात करूंगा। तब तक आप अपना ध्यान रखिए, सुरक्षित रहिए। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।